हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप सिर्फ OPTION CHAIN के बेसिस पे स्टॉक्स का सिलेक्शन कर सकते हैं और वहां पे आप इंट्राडे में ट्रेडिंग कर सकते हैं, इंट्राडे ऑप्शंस में ट्रेडिंग कर सकते हैं और इंट्राडे फ्यूचर्स में ट्रेडिंग कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे में ट्रेडिंग कर सकते हैं, ना ही BTSC trading कर सकते हैं और ना ही इसके बेसिस पे स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं और ना ही इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग कर सकते हैं। सिर्फ स्टॉक्स के इंट्राडे में, चाहे आप फ्यूचर्स में कर लो, ऑप्शंस में कर लो, ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे हम OPTION CHAIN के बेसिस पे स्टॉक्स का सिलेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चार्ट पे आ गए, लेकिन सबसे पहले यहाँ पे हमें चार्ट पे नहीं आना है। चार्ट पे आने से पहले सबसे पहले हम OPTION CHAIN पे आएंगे, लेकिन उससे पहले जो हमें एक चीज़ आइडेंटिफाई करना वो होगा हमें ऑप्शंस बैरियर लेवल। यानी सबसे पहले हम यहाँ पे OPTION CHAIN पे आएंगे और सबसे पहले यहाँ पे हम ऑप्शन बैरियर लेवल आइडेंटिफाई करेंगे। यानी OPTION CHAIN के बेसिस पे जो भी सपोर्ट या फिर रेसिस्टेंस लेवल बनता है उसको यहाँ पे हम आइडेंटिफाई करेंगे और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑप्शंस बैरियर लेवल। दूसरा पॉइंट क्या आइडेंटिफाई करें, उसके बाद हम देखेंगे कि कब आपका जो यहाँ पे हमने ऑप्शंस बैरियर लेवल फाइंड किया है वो ब्रेक होना चाहिए। ठीक है, तो जैसे ही ऑप्शंस बैरियर लेवल ब्रेक होगा उसके बाद तीसरा पॉइंट यहाँ पे हम क्या आइडेंटिफाई करेंगे, इन सबको आपको नोट कर लेना है। तीसरा पॉइंट हम देखेंगे वॉल्यूम, इन सब पे गौर करेंगे और वॉल्यूम के बाद हम देखेंगे साइज ऑफ कैंडल। ये सारा कुछ चेक करने के बाद अगर इन चारों क्राइटेरिया के ऊपर खरा उतरता है और सब में क्या क्या क्राइटेरिया वो एक एक स्टेप के बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो इन चार पॉइंट के बेसिस पे हम यहाँ पे स्टॉक्स का सिलेक्शन करेंगे, लेकिन मेन जो होगा वो OPTION CHAIN हमें बता देगा, बाकी सारा कुछ हम कंफर्मेशन के लिए लेंगे जिसके बेसिस पे हमारा एक्यूरेसी लेवल हाई होगा। तो चलिए सबसे पहले हम OPTION CHAIN पे चलते हैं और इस ऑप्शन बैरियर लेवल को आइडेंटिफाई करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो स्टॉक का सिलेक्शन किया वो है आपका टाइटन, जो कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन आपका 6% का गिरावट दिखाया था, यानी ये आपका 124 पॉइंट से करीब ही आपका गिरावट दिखाया था। अब यहाँ पे हम ऑप्शंस बैरियर लेवल फाइंड करते हैं और इसी तरीके से आप कोई भी स्टॉक्स में ऑप्शंस बैरियर लेवल फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले कॉल साइड की तरफ अलग ऑप्शन बैरियर होगा और पुट साइड की तरफ अलग ऑप्शंस बैरियर होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम कॉल साइड की तरफ आते हैं और देखते हैं कि कॉल साइड की तरफ सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें कहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर आप देखेंगे तो ये लेवल है आपका 2300 करीब, जहाँ पे लगभग आपको 8 लाख के करीब कॉल साइड की तरफ ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। मतलब अप साइड में जो 2300 है वो आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा और यही लेवल आपका ऑप्शंस बैरियर के रूप में काम करेगा, जिसको हम लोग शॉर्ट में OB लिख देते हैं, यानी O for options, B for barrier level, ठीक है। सिमिलरली हम पुट साइड की तरफ देखते हैं कि सबसे हाईएस्ट OI यानी ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे है। देख सकते हैं ये कॉलम है ये वाला। सिमिलरली आप ये चीज NSE के ऑप्शन चेन में भी फाइंड कर सकते हैं, वहां पे भी आपको ओपन इंटरेस्ट वाला कॉलम मिल जाएगा, वहीं पे आपको सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है। ये चीज यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है अभी भी 2000 के लेवल पे, लेकिन जो टाइटन है वो ऑलरेडी 2000 के लेवल को ब्रेक कर दिया, यानी ये अभी आपको ऑप्शंस बैरियर लेवल नहीं रह गया। ऑप्शंस बैरियर लेवल पहले था जो कि फ्राइडे को ब्रेक हो गया है, तो यहाँ पे ऑलरेडी ब्रेकआउट दे दिया। तो हम इसी के बेसिस पे जो स्ट्रेटजी है वो आपको बताने की कोशिश करेंगे और उसके बाद एक और स्टॉक्स बताएंगे जो कि अभी आपका ऑप्शंस बैरियर के लेवल के पास ट्रेड कर रहा है, उसको अपने वॉच लिस्ट में ऐड करना है। तो आपने ऑप्शंस बैरियर लेवल समझ लिया। पुट साइड की तरफ जहां पे सबसे हाईएस्ट OI देखने को मिल रहा है, अगर ये लेवल ब्रेक हो गया तो उसके बाद हम अगला फाइंड करेंगे जो कि आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन डेवलप होता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से आप कॉल साइड की तरफ देखो वो आपको ऑप्शंस बैरियर लेवल होगा, और पुट साइड की तरफ देखो वो आपको ऑप्शंस बैरियर लेवल होगा। अब जैसे ही प्राइस आपको ऑप्शंस बैरियर लेवल के आसपास आता है तो उस स्टॉक्स को हमें अपने वॉच लिस्ट में ऐड करना और यहाँ पे कोशिश करना है कि निफ्टी 50 स्टॉक्स में ही आप ट्रेड करें, सिर्फ गवर्नमेंट स्टॉक्स को छोड़ के। तो हमने ऑप्शंस बैरियर लेवल आइडेंटिफाई करना सीख लिया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, टाइटन के चार्ट पे आएंगे और हम देखेंगे कि हमें 16 जून को ही क्लोजिंग का टाइम क्या आइडिया मिल गया था। 16 जून 2022 की मैं बात कर रहा हूँ। क्लोजिंग का टाइम पता चल गया था कि प्राइस 2050 करीब ट्रेड कर रहा है, यानी ये ऑप्शंस बैरियर जो कि था 2000 उसके करीब ये ट्रेड कर रहा है। तो टाइटन को हम अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रखते कब, 17 जून के लिए, यानी फ्राइडे का जो सेशन था उसमें यहाँ पे हम इसको ऐड करके रखते हैं। अब देखिए फ्राइडे को यहाँ पे क्या कुछ हुआ है। सबसे पहला पॉइंट ऑप्शंस बैरियर लेवल हमने आइडेंटिफाई कर लिया, ये क्लियर हो गया। दूसरा जो ऑप्शंस बैरियर लेवल है जिसको हम लोग ओबी लेवल बोल देते हैं, उसका ब्रेक होना जरूरी है। तो दूसरा पॉइंट हम देखेंगे कि ऑप्शंस बैरियर लेवल ब्रेक हुआ है या फिर नहीं हुआ। अब देखिए ये कैंडल ऑप्शंस बैरियर लेवल को ब्रेक करके नीचे आया और नीचे क्लोजिंग दिया है, ठीक है। अब ऑप्शंस बैरियर लेवल ब्रेक हो गया। अब यहाँ पे हो सकता है कि हमारे लिए ट्रैप भी हो या फिर जेन्युइन ब्रेकआउट है या नहीं है, उसको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। उसके लिए हमने दो पॉइंट और आपको बताया था, उस दो पॉइंट को सेटिस्फाई करेंगे। जब ये आपका ऑप्शंस बैरियर लेवल को ब्रेक किया है उस टाइम पे हम क्या गौर करेंगे, वॉल्यूम पे गौर करेंगे। वॉल्यूम आपका जितना एवरेज वॉल्यूम है उससे 2 गुना 3 गुना ज़्यादा वॉल्यूम यहाँ पे होना चाहिए। अब देखिए इस पार्टिकुलर कैंडल पे वॉल्यूम हमें अच्छा खासा देखने को मिल रहा है, यानी एवरेज जितना वॉल्यूम है उससे बहुत ज़्यादा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, मतलब तीसरा पॉइंट भी इसने सेटिस्फाई कर दिया। चौथा पॉइंट, क्या बताया था, कैंडल का साइज बिग होना चाहिए, यानी कैंडल का साइज यहाँ पे बिग होना चाहिए। अब इस कैंडल का साइज देखिए जो ब्रेकआउट दिया, ये कैंडल का साइज बिग है। अब यहाँ पे हम कैंडल का साइज बिग क्यों ले रहे हैं, सबके पीछे एक ना एक रीजन है, धीरे धीरे सारा कुछ क्लियर होगा। तो ये 4 पॉइंट यहाँ पे सेटिस्फाई हो गया और हमेशा आपको यही 4 पॉइंट सेटिस्फाई करना और इसके बाद आपको ट्रेड सेटअप के लिए तैयार होना। अब यहाँ पे मेरा चारों पॉइंट सेटिस्फाई हो गया। अब इसके बेसिस पे हम ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हैं। मैं आपको पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के ऑप्शन चेन पे भी ले जाऊंगा, यानी यहाँ पे आपको जो ट्रेड करना होगा 2000 के पुट ऑप्शंस को बाई करना होगा ऑप्शंस में अगर आप ट्रेड लेते हैं तो, नहीं तो फ्यूचर्स में ट्रेड लेते हैं तो इस पर्टिकुलर लेवल के बाद यानी 1975 के करीब यहाँ पे आपको सेल साइड की तरफ जाना होगा और इंट्राडे में भी सेल करते हैं तो आप इसी लेवल के करीब सेल कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद अब हमारा एंट्री पॉइंट तो यहाँ पे क्लियर हो गया, 1975 हो गया। एसएल, अब देखिए, इसलिए यहाँ पे मैंने बोला था कैंडल का साइज बिग हो तो एसएल क्या रखेंगे, इस कैंडल का जो भी हाईएस्ट पॉइंट रहेगा वो मेरा एसएल के रूप में काम करेगा, यानी जो कैंडल ब्रेकआउट दे रहा उसका हाईएस्ट पॉइंट मेरा क्या बनेगा, स्टॉप लॉस बनेगा। इसलिए यहाँ पे जो कैंडल का साइज है वो बिग होना चाहिए। अगर कैंडल का साइज छोटा होगा तो स्टॉप लॉस मेरा काफ़ी छोटा होगा, जिसको आसानी से ये हिट कर सकता है या फिर मैनिपुलेट करके हिट करवाया जा सकता है। इसलिए यहाँ पे हम स्टॉप लॉस रखेंगे और इसलिए मेरा जो क्राइटेरिया था कि कैंडल का साइज बिग होना चाहिए, यानी चारों पॉइंट को इसने सेटिस्फाई कर लिया, मेरा एंट्री पॉइंट एसएल हो गया। अब हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, टारगेट प्राइस के लिए एक सिंपल सा स्ट्रेटजी मैं आपको बताना चलता हूँ कि जैसे ही प्रीवियस कैंडल के हाई को ब्रेक करके प्राइस ऊपर जाए, देखिए सारा कैंडल, कोई भी कैंडल प्रीवियस कैंडल के हाई को ब्रेक नहीं कर रहा। यहाँ पे भी ग्रीन कैंडल फॉर्म हुआ है लेकिन इसका हाई को ब्रेक नहीं किया, यहाँ पे भी ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ लेकिन इसका हाई यहाँ पे ब्रेक नहीं हुआ। अब इसका हाई यहाँ पे बना और ये जो ग्रीन कैंडल है ये इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला, यानी ये पॉइंट जो होगा वो मेरा क्या बन जाएगा, एग्जिट पॉइंट बन जाएगा, यानी यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। तो अगर हम यहाँ पे intraday stocks में बात करें तो हमने यहाँ पे सेल किया था 1975 पे और प्रॉफिट बुक कर रहे हैं लगभग आपका 1935 के करीब, यानी 1975 पे सेल कर रहे हैं, इस लेवल पे सेल किया, इस लेवल पे बाय किया, यानी यहाँ पे मुझे प्रॉफिट कितना मिला, 40 पॉइंट्स के करीब यहाँ पे मुझे इंट्राडे में प्रॉफिट मिला। फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं तो टोटल प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए लॉट साइज से मल्टीप्लाई कर लीजिए, 375 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो भी आएगा वो आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो जो भी कैपिटल आपने लगाया लगभग आपका 10 से 12% करीब यहाँ पे आपको रिटर्न मिल रहा है इंट्राडे लेवल के बेसिस पे, वो भी कितने टाइम में देख सकते हैं। ये आपका मार्केट ओपन होते ही सिचुएशन बना था और ये यहाँ पे ब्रेक किया था और उसके बाद आपको 12 बजे करीब, यानी लगभग आपका 2 आवर में क्या दे दिया, लगभग आपका 12% का रिटर्न दे दिया फ्यूचर्स में। और इंट्राडे में ट्रेड करेंगे तो वहाँ पे थोड़ा सा कम मिलेगा क्योंकि वहाँ पे जितना ज़्यादा कैपिटल लगाएंगे उसके हिसाब से रिटर्न मिलता हुआ दिखेगा। तो इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हैं। ऑप्शंस में मैंने कौन सा स्ट्राइक प्राइस बोला था, 2000 का पुट ऑप्शंस यहाँ पे हमें बाई करना था। कब बाई करना था यहाँ पे हम टाइम देख लेते हैं। इस पार्टिकुलर लेवल पे हमें एंट्री लेना था तो यहाँ पे हम टाइम देख लेते हैं, यानी 10:15 वाला कैंडल ओपन होते ही बाई करेंगे और प्रॉफिट बुक कब करेंगे, 11:45 वाला कैंडल पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। यानी जो यहाँ पे हम एंट्री लेंगे 10:15 पे एंट्री लेंगे। तो यहाँ पे हम आते हैं किस पे, देख सकते हैं टाइटन का 2000 वाला पुट ऑप्शन है। अब यहाँ पे हम एंट्री कब लेंगे, 10:15 के करीब, 10:15 करीब, ये 10 वाला है, 10:15 करीब। ये ओपन कहाँ पे हुआ, ओपन हुआ आपका 114.30, यानी यहाँ पे जो मेरा एंट्री पॉइंट बनेगा इसके करीब बनेगा। यहाँ पे हम राउंड फिगर में 115 ले लेते हैं, ठीक है। ये मेरा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा। अब यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पे करना था, चार्ट के बेसिस पे। चार्ट हमें इस पार्टिकुलर ऑप्शंस का स्ट्राइक प्राइस वाला नहीं देखना, हमें चार्ट देखना, स्पॉट वाला ही चार्ट देखना। और 11:45 पे हम प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, तो 11:45 वाला कैंडल शायद ये होगा, ये वाला कैंडल, यानी 128 के आसपास यहाँ पे हम प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। ये हो गया 128 के आसपास यहाँ पे हम प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। तो ऑप्शंस में मुझे मिल रहा है कितना, 13 पॉइंट के करीब, और लॉट साइज है आपका 375 का, तो 13 इंटू 375 करेंगे तो यहाँ पे लगभग आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा 4000 के आसपास, ठीक है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, 4000 के आसपास प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। इसको अगर आप बाई करते हैं तो बाई करने में भी 40,000 के आसपास कैपिटल का रिक्वायरमेंट होगा। तो ऑप्शंस में भी जितना कैपिटल आपने लगाया उसका कितना रिटर्न मिल रहा है, अगर आप कैलकुलेट करोगे तो सिंपल सा कैलकुलेशन है, 10% करीब आपको रिटर्न मिल रहा है। तो 10% रिटर्न आपको ऑप्शंस में मिल रहा है सिंगल डे में, वो भी विद इन 2 our. ज़्यादा टाइम के लिए यहाँ पे रुकना भी नहीं है, 2 घंटे में आपको ये 10% का रिटर्न दे रहा है। फ्यूचर्स में भी आपको 10% का रिटर्न दे रहा है। और अगर आप इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हैं तो वहाँ पे भी लगभग आपको 2% का रिटर्न मिल रहा है। तो single day within few hours आपको इतना ज़बरदस्त रिटर्न मिलता हुआ दिख रहा है। ये रिटर्न आपको कहीं और से नहीं मिल सकता, सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, बैठे रहना और स्टॉक्स को फाइंड करना, किसके बेसिस पे, ऑप्शन चेन के बेसिस पे। बस आपको ऑप्शंस बैरियर लेवल फाइंड करना और उसको ब्रेक होने का इंतजार करना है। और ये स्टॉक्स आपको जनरली डेली नहीं मिलेगा, ये जो सिचुएशन है ये आपको डेली देखने को नहीं मिलेगा। अगर मंथ में एक बार भी मिल जाता है तो वहाँ पे भी आपको कितना 12% का रिटर्न मिलेगा, जो कि सफिशियंट होता है। और 12% अगर आप मंथली रिटर्न भी निकाल लेते हैं तो बहुत कैपिटल आप जनरेट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म में। लेकिन इसके लिए आपको बहुत सारे स्टॉक्स को अपने वॉच लिस्ट में ऐड करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कौन कौन सा स्टॉक्स ऑप्शंस बैरियर लेवल के पास ट्रेड कर रहा मैनुअली। तो बस जो 4 पॉइंट बताया वही 4 पॉइंट ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पे एक और एग्जांपल मैं आपको बताना चाहूँगा, पेडीलाइट का एग्जांपल मैं लेता हूँ। पेडीलाइट देख सकते हैं अभी जो ट्रेड कर रहा है आपका 2000 के आसपास ट्रेड कर रहा है ये भी। अब इसका ऑप्शंस बैरियर लेवल क्या है वो हम देख लेते हैं ऑप्शन चेन पे।
अब देखिए ये पेडीलाइट का ऑप्शन चेन है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम पुट साइड की तरफ आते हैं। सबसे हाईएस्ट OI इस पार्टिकुलर लेवल पे, यानी 2000 ही आपका ऑप्शंस बैरियर लेवल है, उसी के आसपास ट्रेड कर रहा है। कॉल साइड की तरफ देखेंगे तो ऑप्शंस बैरियर लेवल है आपका 2100, यानी ये आपका ऑप्शंस बैरियर लेवल है ऊपर में और ये आपका ऑप्शंस बैरियर लेवल है नीचे में। यानी अगर इसको ब्रेक करके नीचे जाता है मेरा क्या होगा, ऑप्शंस बैरियर लेवल ब्रेक होगा। और यहाँ पे हम दो और कंडीशन, वॉल्यूम और कैंडल साइज को देख के अगर दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, ट्रेड लेंगे इंट्राडे में, फ्यूचर्स में, ऑप्शंस में, जहाँ पे भी आप कंफर्टेबल है वहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम इंतजार करेंगे किस चीज़ का, ऑप्शंस बैरियर लेवल देख सकते हैं, ये जो व्हाइट लाइन है ये आपका ऑप्शंस बैरियर लेवल है। और जैसा कैंडल यहाँ पे देखने को मिल रहा है same type of candle stick के साथ ये लेवल ब्रेक होना चाहिए। और यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, टाइम फ्रेम क्या रखना है, टाइम फ्रेम हमेशा आपको 15 मिनट का ही रखना है, इससे ना ही नीचे जाना ना ही इससे ऊपर आना। इस पार्टिकुलर स्ट्रेटजी के लिए सिर्फ एक ही टाइम फ्रेम है, वो है आपका 15 मिनट वाला टाइम फ्रेम रखना है। और यहीं पे आपको सटीक ब्रेकआउट देखने को मिलेगा ऑप्शन बैरियर लेवल के बेसिस पे। तो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे सकता है। लेकिन इसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा और स्टॉक्स को काफ़ी मेहनत के साथ आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। और स्टॉक मार्केट हो या कहीं पे भी हो, ईजी मनी कहीं भी आपको नहीं बना के देता है। जैसे ही ईजी मनी आने लगे समझ जाइए कि बड़ा नुकसान आने वाला है आने वाले टाइम में। इसलिए आपको मेहनत करना और मेहनत करने के बाद ये आपको अच्छा खासा रिटर्न जरूर देगा। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि हम इस तरह का और भी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।